नमस्कार दोस्तों बैवयंग और आज हम डिस्कुस करेंगे रैपिड फायर में जो कि S.A.C. G.D. 2024 के लिए हिस्ट्री का टॉपिक है और दिल्ली का खिलजी वन्स आज का हमारा टॉपिक होगा इससे पहले मैंने दिल्ली का सल्तनत का जो पहला टॉपिक है गुलाम वन्स उस पहले जैसे ही आप करिये जितने भी कोशन होते हैं उसको आप जज करिए कि इस टॉपिक से आपको पहले से कितने कुशन आते हैं और कितना स्कोर बना है और कमेंट बॉक्स में लिखना न भूले और हो सके तो अगर ठीक लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं चलिए शुरू करते हैं आज के पहले कोशन से पहला कोशन है 13 जून 1290 इश्वी को डैस ने खिल जी वंस की स्थापना की आप्शन से जलालु दिन फिरोज खिल जी सहाबु दिन उमर अलाउ दिन खिल जी या बक्तियार खिल जी एक बार सोच लीजिए इसका सही आनसर क्या है फिर हम डिश्क्रस करते हैं चलिए जानते हैं इसका सही आनसर इसका सही आनसर है जलालु दिन फिरोज खिल जी ठीक है आप याद रखने का एक तरीका यू रख सकते हैं जैसे सल्तनत की जितने भी वंस हैं मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि सहीद ठीक है और लोदी तो क्या क्या बन गया गुल खिले तो सांस लो गुलाम खिलजी तुगलग सहीद और लोदी ये तो वंस हैं सल्तनत के और इनके लिए आपको आप्सिंस में से आप्सिंस चुनने होते हैं कई बार कि बताईए सबसे पहले सल्तनत का कौन सा वंस आया किसका गुलाम बंसका तो वो था कुतुब दिन एबग नेक्स कोशिन के बढ़ते हैं निमलिखित में से किस सुल्तान ने किलोखरी महल में अपना राज अभी से किया और उसे अपनी राजधानी बनाया जलालुदिन फिरोज खिल जी सिहाबु दिन उमर अलाओ दिन खिल जी या बक्तियार खिल जी ये ध्यान रखिएगा किलोखरी महल में राज अभी से किसका हुआ जिसको आता है वो कमेंट करें सही आंशवर है जलालुदिन फिरोज खिल जी अगला कोशन है दिल्ली सल्दनत का सबसे ब्रिद्ध सासक जलालु दिन फिरोज खिलजी था जिसकी राजिया रोहन के समय आयू डैस थी 65 वर्स, 70 वर्स, 75 वर्स या 73 वर्स चलिए सही आंसर है 70 वर्स ठीक है ना जलालु दिन फिरोज खिलजी जब सासक बना तो उसकी उम्र 70 वर्स थी नेक्ट कोश्चन है दिल्ली के खिलजी सुल्तान थे जो खिलजी वन्स के सुल्तान थे वो कहां से थे या कौन थे मंगोल थे अफगान थे तुर्क थे या एक जाट कभीला था चलिए सही आंसर है तुर्क ठीक है ना जो खिलजी सुल्तान थे वो तुर्की थे नेक्ट कोश्चन है जलालु दिन फिरोज खिलजी ने सुल्तान कैकुबाद और सुल्तान डैस की हत्या कर खिलजी वन्स की स्थापना की जलालु दिन फिरोज खिलजी ने सुल्तान कैकुबाद और सुल्तान की हत्या कर खिलजी वन्स की स्थापना की वो कौन था गयासु दिन बलबन कैकुबाद नसीरु दिन मेहमूद या क्यूमर्ज चलिए यहां आपने देखा कि सुल्तान कैकुबाद और एक सुल्तान और था जिसका नाम था क्यूमर्स उसने क्यूमर्स और कैकुबाद की हत्या करके जलालुदिन फिरोज खिलजी ने खिलजी वन्स की स्थापना की नेक्ट गूस्चेंट है जलालुदिन फिरोज खिलजी ने सुल्तान दैस की हत्या कर उसे यमुना नदी में फेक दिया था आप्सन से गयासु दिन वलबन, मुहम्मद बिन तुगलद, नासीरु दिन महमूद या कैकुबाद सही अंसर है कैकुबाद ठीक कैकुबाद की हत्या करके जलालुदिन फिरोज खिलजी ने यमुना नदी में फेक दिया था जलालुदिन फिरोज खिलजी ने अपने जेस्ट पुत्र एक्तियारु दिन को कौन सी उपाधी प्रदान किया था खान खाना, अरकली खान, कद्र खान, साइस्ता खान सही आंसर है खान खाना, मैं पांच सेकिंड तक रुकता हूँ हर कोस्टन के लिए भाई, तो आप उस पांच सेकिंड में डिसाइड कर लिया करिए लेकिं चार में से कौन सा आप्शन है, नेक्स्ट कोश्टन के लिए बढ़ते हैं, दिल्ली सल्तनत का प्रथम सासक कौन था, जो हिंदू जनता के प्रति उदार द्रिष्टी कौन रखता था, तो सुल्तानों में वो पहला सासक कौन था, जो हिंदू जनता के प्रति उदार द सही आंसर है जलालु दिन फिरोज खिलजी जलालु दिन फिरोज खिलजी जो था वो हिंदु जनता के प्रति उदार द्रिष्टी कोण रखता था सुल्तान जलालु दिन फिरोज खिलजी ने सन 1290 में रन्थम बौर पर खिलजी ने आक्रमण किया वो जगे कौन सी थी ठीक रन्थम बौर तो भीलसा देवगिरी मंडौर या मुल्तान चलिए सही आंस्वर है इसका भीलसा देवगिरी मंडौर और सुल्तान में से मंडौर नेक्स क्वेश्चन है अलाउ दिन फिलजी का पहला सेन अभियान निमलिखित में से किस छेत्र के विरुद्ध हुआ था गुजरात रन्थम बौर देवगिरी या चितोड अलाउ दिन फिलजी का पहला सेन अभियान जो हुआ था वो हुआ था देवगिरी के विरुद्ध ठीक ना देवगिरी के विरुद्ध पहला अभियान उसने सेन अभियान चलाए था और देवगिरी के उस समय सा सकते हैं राम चंद्र देव ठीक है ना राम चंद्र कभी ऐसा भी आ जाए तो ध्यान रखेगा राम चंद्र देव नेक्स्ट क्वेशन के बढ़ते हैं अलाओ दिन खिल जी के बच्पन का क्या नाम था अली गुरु सास्प मकसद ए अली गाजी मलीक या फरीद सही अंसर है अली गुरु सास्प अलाओ दिन खिल जी के बच्पन का नाम था अली गुरु सास्प नेक्स्ट क्वेशन है दक्षिड विजे करने का मिसन अलाओ दिन खिल जी ने किसे सौपा, दक्षिण पर विजे करने का मिशन जो था, वो अलाओ दिन खिल जी ने किसको सौपा था, साजी मलिक, खिज्र खान, मलिक काफूर, उलुग खान, सही अंसर है, मलिक काफूर, दक्षिण पर विजे करने की जिम्मेदारी जो सौपी गई, अलाओ दिन खिल जी के द्वारा, वो व्यक्ति था, मलिक काफूर, नेक्स्ट क्षिण के बढ़ते हैं, निम्न में से किसको हजार दिनारी की पदवी दी गई, ठीक, इसी से सम्मण दिये, देखो, हजार दिनारी, पिछली क्लास्ट्रेम में डिस्क्स किया था, लाख बक्स, लाख बक्स दिया था, अलाओ दिन खिल जी को, लाख बक्स नाम दिया गया था, सौरी को, तुब दिन आबक को, और हजार दिनारी की पदवी दी गई, किसको, मलिक काफूर, अल्प खाँ, नुसरत खाँ या जफर खाँ, सही जवाब है, मलिक काफूर, मिलाते जाहिएगा, आप लोग के कितने कोश्चन सही हो रहे हैं, नेक्स कोश्चन है, तुतिये हिंद, मोस्ट इंपर्टेंट कोश्चन, अमीर खुसरो का जन्म हुआ था, पहली बात तो यह समझेए, कि तुतिये हिंद किसको कहा जाता है, यह भी पूछा जाता है, तो तुतिये हिंद, अमीर खुसरो को कहा जाता है, ठीक है, तुतिये हिंद, अमीर खुसरो का जन्म हुआ था, कहां पर, पाटली में, पट्टी में, पटियाली में, या पटियाला में, चलिए पटियाली में तूतिय हिंद यानि की आमीर खुसरों का जन्म हुआ था नेक्श क्वेश्चन है इन में से कौन सी रचना आमीर खुसरों की नहीं है तहकीक इहिंद किरान उस सदेन मिफताह उल्फुतु या नूर इसी पिहर सही आंस्वर है तहकीक इहिंद तहकीक इहिंद जो है वो आमीर खुसरों की रचना नहीं है ये सारी रचनाएं आमीर खुसरों की है नेक्स्ट क्वेश्चन है मीर हसन देहलवी निम्न में से किसके दरवार में था मीर हसन देहलवी निम्न में से किसके दरवार में था अलाओ दिन खिल जी मुबारक खिल जी मुहम्मद बिन तुगलक या फिरोज तुगलक चलिए सही जबाब है अलाओ दिन खिल जी के दरवार में मीर हसन देहलवी था नेक्स्ट क्वेश्चन किस दिल्ली सुल्तान ने स्वयम को दूसरा सिकंदर सिकंद यी सानी दूसरा सिकंदर कहा था अलाओ दिन खिल जी बलबन मुहम्मद बिन तुगलक या सिकंदर लोधी सही आंस्वर है अलाओ दिन खिल जी अलाओ दिन खिल जी ने खुद को दूसरा सिकंदर या सिकंदर यी सानी कहा था नेक्स्ट क्वेश्चन दिल्ली के किस सुल्तान ने खलीफा उल्लाह का पद धारण किया था खलीफा उल्लाह का पद धारण करने वाला कौन सुल्तान था अलाउदिन खिल जी बलबन कुतुबुत दिन मुबारक खिल जी मुहम्मद बिन तुगलक सही जवाब है अलाउदिन खिल जी नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट चलिए सही आंस्वर है नसीरुदिन खुसरो सा की उपादी धारण थी किसने खुसरो खाने next question के बढ़ते हैं निमलिखिद में से कौन चार खान अलाउदिन खिलजी का अति विश्वस्निय था खान अलाउदिन खिलजी का अति विश्वस्निय कौन था इन में से option अल्प खान अरकली खान जफर खान या अकल खान दूसरे अल्प खान उलुग खान नुस्रत खान जफर खान अरकली खाँ, जफर खाँ, अकत खाँ, मंगु खाँ अकत खाँ, अरकली खाँ, मंगु खाँ या जफर खाँ आए ये सही जवाब जानते हैं सही जवाब है अकत खाँ, अरकली खाँ, मंगु खाँ और जफर खाँ ये चार जो थे ये अलाओ दिन खिल जी के अति विश्वस्चनिय व्यक्ति हुआ करते थे ठीक है दोस्तों तो ये आज के खिल जी वन्स के कुछ important question थे जो आपको जानना चाहिए इतनी knowledge तो होनी ही चाहिए और बाकी जितनी ज्यादा आप knowledge collect कर लें वो आपके लिए बहुत ह अच्छा होने वाला है comment box में जरूर mention करें कि 20 question में से आपके कितने question correct हुए है ठीक है और इन chapters and topics का complete discussion के लिए आप हमारी live class भी join कर सकते हो यहाँ पर details दिये गए हैं या फिर अगर आप गाजियाबाद ये उसके आसपास के हमारे आसपास के region से हैं तो आप offline इस address पर और online क कर सकते हैं हमारी classes zoom पर होंगी जो कि face to face हैं बिल्कुल offline class की तरह आपको discussion किया जाता है जब आप चाहें hold कर दे जब आप चाहें पूछ सकते हैं questions को student strength हम बहुत limited रखते हैं ताकि हमें खुद disturbance ना हो उमीद करता हूं आज की खिल्जी वंस की rapid fire class में कुछ important questions आपको मिले हो होंगे मिलते हैं अगली class में तब तक के लिए जय हिंद